दोस्तों, ये हमारा Realme 8 का फ़ोन है और इस फ़ोन में प्रॉब्लम ये है कि कोई भी हम इमेज क्लिक कर रहे हैं तो हमारा जो है इमेज ब्लर आ रहा है, फ़ोटो ब्लर आ रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं कि कैमरे के ऊपर में काफ़ी अंदर साइड में डस्ट जमा हुआ है। तो आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा कि ये जो कैमरे पर डस्ट जमा हुआ है जिससे हमारा इमेज ब्लर आ रहा है, उसको हम कैसे ठीक करेंगे और कैसे उसको बिल्कुल क्लीन करेंगे ताकि इसको क्लीन करने के बाद हमारा इमेज बिल्कुल क्लीन आने लगे। तो दोस्तों, सबसे पहले ये आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे कि कैमरे में अच्छा खासा डस्ट जा चुका है और इसी की वजह से हमारा कैमरा धुंधलापन आ रहा है, क्लियर नहीं आ रहा है। तो इस फ़ोन को गर्म करके खोला जाता है और ये फ़ोन को हम गर्म कर चुके हैं, अभी हीट कर चुके हैं और इसको अभी हम ओपन कर रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये पैनल हमने पूरा ओपन कर लिया है। ये जब पूरा पैनल ओपन कर लेंगे तो जो हमारा ये कैमरा लेंस है जिसमें चार कैमरा लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं डस्ट भी गया हुआ है। इस कैमरे लेंस को हम बहुत प्यार से निकाल लेंगे इस तरीके से, जैसे कि ये अभी ये आप लोग देख सकते हैं मैं निकाल दिया हूँ। और निकालने के बाद भी देख सकते हैं अभी कैमरे के अंदर में ऑलरेडी आप लोगों को डस्ट ये दिख रहा है, ये प्रॉपर डस्ट गया हुआ है। इस डस्ट को हम साफ़ करेंगे और कैमरे के ऊपर में भी आप लोग देख सकते हैं कैमरे में भी डस्ट गया हुआ है। तो इसको ये, ये रुमाल टाइप की पन्नी आती है बिल्कुल पतली सी, इस पतली सी पन्नी से ही हम कैमरे को साफ़ कर देंगे और ये कैमरे लेंस को भी साफ़ कर देंगे। ये पन्नी से साफ़ करने से हमारा फ़ायदा ये होता है कि हमारा ग्लास या कैमरा लेंस घिसता नहीं है। अगर दूसरी चीज़ें आप यूज करते हैं, दूसरी पन्नी यूज करते हैं या दूसरा कोई क्लीन करने वाला आइटम यूज करते हैं तो हो सकता है कैमरा लेंस आपका घिस जाए या तो कैमरा आपका ख़राब हो जाए और इमेज बिल्कुल ही जो डस्ट गया है उससे भी ज़्यादा ब्लर आने लगे। तो आप लोग बिल्कुल हल्का जो कपड़ा होता है उसको यूज करें, जैसे कि इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं मैं जो यूज कर रहा हूँ। तो अभी हमने कैमरे को क्लीन कर लिया है और इसको भी हम लगाएंगे। इसको आप लोग जितने ही बारीकी से क्लीन करेंगे उतना ही बेटर होता है। तो आप लोग देख सकते हैं ये बिल्कुल हम क्लीन कर चुके हैं और यहाँ पे कहीं भी आप लोग अब देखेंगे तो डस्ट नहीं दिखेगा, बिल्कुल न्यू कैमरा लेंस की तरह ये दिख रहा है। और कैमरा भी हमने साफ़ कर दिया है। तभी इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन है कैमरा हमारा।
और इसके बाद हम अभी फ़ोन पे क्लिक करके देखेंगे कि हमारा अभी इमेज कैसा आ रहा है, इमेज हमारा सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और इसमें पीछे जो पैनल होता है इसमें ग्लू लगा लेते हैं और लगा करके पैनल को चिपका लेते हैं प्रॉपर तरीके से। इसको हम पैनल के पीछे में लगा लेंगे, इससे हमारा पैनल प्रॉपर तरीके से चिपक जाता है। ये देखिए दोस्तों, पता ही नहीं चल रहा है कि हमारा फ़ोन ओपन हुआ था कि नहीं हुआ था। और कैमरा लेंस देखिए बिल्कुल क्लीन दिख रहा है पीछे से। अब हम कैमरा को ऑन करेंगे और चेक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल एचडी की तरह कैमरा इसका आ रहा है। पहले ऐसा कैमरा नहीं आ रहा था, ब्लर आ रहा था। और अभी इसको हमने क्लीन कर दिया कैमरा लेंस को, तो हमारा कैमरा बिल्कुल ही क्लीन आ रहा है एचडी क्वालिटी में। तो इस तरीके से हम कैमरा लेंस को साफ़ करके अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं।